अगर मन अशांत है तो कैसे इसे पहचानें? तथागत बुद्ध के संदेशों में भी कई बार आश्रव शब्द का उपयोग दिखाई देता है। तो सबसे पहले इसी शब्द को समझना होता है कि कैसे हमारा चित्त अशांत होता है। वे कौन से कारक हैं जो मन को बेचैन और छटपटाहट से भर देते हैं? तो आश्रव का अर्थ है कि वे विषय जो हमारे मन को अशांत करते हैं और यह अशांत मन की अवस्था क्यों उत्पन्न होती है, इसे जानना आवश्यक है। बुद्ध के शब्दों में यदि हम समझें तो हमारी उन मानसिक परिस्थितियों को पहचानना जिनसे हम गुजर रहे होते हैं, या वे मानसिक विषय जो हमारे मन को अशांत करते हैं और साथ ही साथ वे लगातार मन को अशांत किए रहते हैं, और यही है आश्रव। आश्रव की परिभाषा और कैसे यह व्यवहार करता है और कैसे यह मन को अशांत कर देता है, और इसके साथ लगातार मन के अशांतता के प्रवाह को भी बनाए रखता है। तो बुद्ध के आश्रवों की परिभाषा एक प्रकार से हमारी मानसिक गतिविधियों का विश्लेषण है, जो हमारे अशांत मन या विह्वल चित्त की परिभाषा करता है। अब इसी आश्रव की परिभाषा को समझेंगे, इसके प्रकारों को समझेंगे और कैसे यह लगातार मन को अशांत किए रहता है उसे समझेंगे, ताकि आप अपने मन को समझ सकें, उसके अशांत होने के कारणों को समझें। यहां पर दिए गए एक एक शब्द का अर्थ और उसके विश्लेषण को समझें। तो सबसे पहले आश्रव यानी चित्त के मल, चित्त की गंदगियां जो उसे अशुद्ध कर विह्वल कर देती हैं, या आश्रव। या आश्रव का अर्थ वे मानसिक अशुद्धियां जो मन को अशुद्ध कर अशांत कर देती हैं। और इसका एक महत्वपूर्ण प्रभाव कि ये लगातार उत्पन्न होते रहते हैं।
मानसिक अशुद्धियों का लगातार बनना और उनका प्रवाहित होते रहना। तो कैसे पता चलेगा कि ये मानसिक अशुद्धियाँ या आश्रव क्या है और ये क्यों मन को अशांत करता है? इसी का विश्लेषण और व्याख्या करते हुए तथागत बुद्ध मध्यम निकाय के सब्बासौ सूत्र में कहते हैं, एक समय बुद्ध सावस्ती में अनाथ पिंडक के आराम जेतवन में विहार करते थे। वहाँ उन्होंने भिक्षुओं को सारे आश्रमों के संवर से संबंधित उपदेश दिया। बुद्ध ने आरंभ में ही स्पष्ट कर दिया कि मैं आश्रम के क्षय के बारे में स्वयं जानते, देखते हुए उपदेश देता हूँ। बिना जाने, बिना देखे नहीं। उन्होंने बतलाया कि मन का चिंतन मनन दो प्रकार का होता है, यथार्थ और अयथार्थ। अयथार्थ चिंतन मनन से अनुत्पन्न आश्रव उत्पन्न होते हैं और उत्पन्न हुए आश्रव खूब बढ़ते हैं। यथार्थ चिंतन मनन से अनुत्पन्न आश्रव उत्पन्न नहीं होते हैं और उत्पन्न हुए आश्रव नष्ट होते हैं। तो यहाँ पर बुद्ध आश्रव या चित्त के मलों या मानसिक अशुद्धियों के प्रवाह को चिंतन मनन के सहारे जानने को कहते हैं कि यदि अपने चित्त की अवस्थाओं का चिंतन करें कि कैसे ये हमें प्रभावित कर रहे हैं, मनन के सहारे इन्हें जानना और फिर से इस मन के चिंतन को वे दो प्रकार का कहते हैं। पहला है यथार्थ चिंतन मनन और दूसरा है अयथार्थ चिंतन मनन। यथार्थ चिंतन का अर्थ है जो वास्तविक अवस्था मन की है, उसे जानना, उसे पहचानना, जो आपकी मानसिक क्रियाएँ, प्रतिक्रियाएँ हो रही हैं उसे ठीक उसी तरीके से समझना। और दूसरा है अयथार्थ चिंतन, यानी भ्रम पूर्वक विचार करना, या जैसे अपने मानसिक अशांतता, या अशांत मन को किस्मत मानना, या कोई दैवीय कृपा या नाराज़गी से इसे जोड़ना, इसे कर्मकांड या किसी दूसरे पराय कारण को मानना, जिसकी वास्तविकता या मूल रूप से अशांत मन से कोई संबंध नहीं होता, या भ्रमपूर्वक चिंतन मनन करना, जिसे बुद्ध अयथार्थ चिंतन मनन कहते हैं। और इस प्रकार के चिंतन मनन के गहरे प्रभावों को भी बुद्ध दो प्रकार के प्रभावों से समझाते हैं कि यदि अयथार्थ चिंतन किया जाता है तो यह लगातार मन की अशुद्धियों या आश्रयों को बढ़ाता जाता है और इस प्रकार का चिंतन मनन मन को लगातार अशांत बनाए रखता है। वहीं पर यथार्थ चिंतन मनन या मानसिक अशुद्धियों के प्रवाह की वास्तविकता को मूल रूप में जानना, यह स्वतः ही आश्रय या चित्त मलों या मानसिक अशुद्धियों के प्रवाह को नष्ट करने लगता है और मन शांत हो जाता है। अब ये आश्रय या चित्तमल या मानसिक अशुद्धियों का प्रवाह कितने प्रकार का होता है? तो मन को अशांत करने के तीन कारणों का बुद्ध उल्लेख करते हैं और वे हैं कामाश्रव, भवाश्रव और अविद्याश्रव। जिसमें से पहला है कामाश्रव। कामाश्रव का अर्थ है सुख इंद्रियों के द्वारा उत्पन्न आनंद को भोगने की तीव्र इच्छा, संसारिक सुखों के आनंद में डूब जाना, आंख, नाक, कान, जीभ और शरीर से उत्पन्न मजा और उसे बार बार भोगने की तीव्र अभिलाषा, सभी ज्ञानेंद्रियों के मजे को बार बार लेने की तृष्णा, प्यास, कोई आंखों द्वारा देखा गया दृश्य जो मजा दे रहा है उसे बार बार देखने का मजा। जैसे आज के घटनाक्रमों में यदि मोबाइल में चल रहा कोई चलचित्र जिसका अनुभव आंखों से हो रहा है, उसे बार बार देखने की तीव्र इच्छाएं, कान के माध्यम से सुने गए शब्द, संगीत या ध्वनि जो अंदर एक मजे को उत्पन्न करे, उसे बार बार सुनने की इच्छा, नाक के माध्यम से सुगंध का अनुभव जिसे बार बार सूंघने की इच्छा, जीभ के माध्यम से भोगा गया आनंद या कोई भोजन विशेष उसे बार बार खाने की इच्छा, नशीले पदार्थों का मुख से किया गया सेवन, जैसे शराब, तंबाकू, गुटखा या अन्य प्रकार के मादक पदार्थ और इनसे उत्पन्न मजा और इस मजे को भोगने की तीव्र इच्छाएँ और शरीर से उत्पन्न आनंद को भोगने का मजा, भोग विलास से भरा हुआ परिवेश और उसका आनंद भोगना और उस मजे से उत्पन्न बार बार भोगने की तीव्र इच्छाएँ, काम वासना से उत्पन्न आनंद, शारीरिक संबंधों से उपजा मजा और उस मजे को बार बार भोगने की तीव्र इच्छाएँ। ये सभी तीव्र इच्छाएँ या तृष्णा या इनका मन के ऊपर पड़ने वाला प्रभाव, इन आनंद या मजे को भोगने के संदर्भ में तथागत बुद्ध एक विशेष संदर्भ का भी बार बार वर्णन करते हैं और वह है इनकी अनित्यता या अस्थिरता। जब शरीर के अंगों का अपने अपने विषय से संपर्क होता है तब सुखद वेदनाएँ उत्पन्न होती हैं, मगर ये मजा या आनंद अनित्य होता है, अस्थिर होता है, यानी कुछ समय के पश्चात समाप्त हो जाता है। मगर सुखद वेदना का एहसास इन्हें फिर से भोगने की तीव्र इच्छा को जन्म देता है। व्यक्ति फिर से इंद्रियों के माध्यम से सुख भोगता है, मगर फिर से इनका स्वभाव अनित्य होता है, ये समाप्त हो जाती हैं और फिर से इन्हें भोगने की तीव्र इच्छा या तृष्णा उत्पन्न होती है और फिर से अनित्यता के कारण ये समाप्त हो जाती हैं और यह क्रम लगातार चलता रहता है। तो यहाँ पर ये संसारिक विषय अनित्य होते हैं, मजा उत्पन्न कर नष्ट हो जाते हैं, तो इन्हें फिर से भोगने की तृष्णा अपने आप मन को अशांत कर देती है और यदि ये आनंद ना मिले तो दुख अपनी चपेट में ले लेता है। कुल मिलाकर संसारिक आनंद को कभी भी अनित्यता के स्वभाव के कारण संतुष्ट नहीं किया जा सकता है। तो इनका अंत तृष्णा या तीव्र इच्छाओं के रूप में दुख को उत्पन्न कर देता है और मन अशांत होकर दुखों को भोगता है। तो इस प्रकार लगातार उठती तृष्णाएँ, तीव्र इच्छाओं का अनवरत प्रवाह एक के बाद एक उत्पन्न होकर मानसिक अशुद्धियों के प्रवाह या चित्त मलों का कारण बनता है और यही है कामाश्रव।
तथागत बुद्ध के अनुसार दूसरा विषय जो मन को अशांत बनाता है वह है भवाश्रव। भव का अर्थ है इस संसार में बने रहने का भाव, इस संसार से चिपकने का भाव, संसारिक विषयों से जुड़े रहने का भाव, संसारिक लोगों के साथ बने रहने का भाव। जबकि यह जीवन स्वतः ही अनित्य है, नष्ट होने वाला है। बुढ़ापा, अस्वस्थता, मृत्यु, ये जीवन के सत्य हैं। इन्हें झुठलाने का भाव, इन्हें न स्वीकार करने का भाव, क्योंकि ये भी अपनी अनित्यता के कारण बदलते रहते हैं, नष्ट हो जाते हैं। इस सत्य को न स्वीकार करने की वजह से भी मन अशांत और जीवन में दुख उत्पन्न होता है। अपने किसी करीबी के अस्वस्थ होने के कारण या उसकी मृत्यु के कारण या किसी भी संसारिक वस्तु से जुड़ने की इच्छा, यह सभी मिलकर भव बंधन का निर्माण करते हैं। और इस भव बंधन में नित्यता की चाह, सदा से पाने का भाव जो संभव ही नहीं होता, क्योंकि तथागत बुद्ध का अनित्यता का सिद्धांत इन विषयों पर भी लागू होता है। और जब ये नष्ट होते हैं तो मन अशांत हो जाता है। अपार दुख, कष्ट, दुखद वेदना उत्पन्न होती है जो चित्त को दूषित कर देती है और मानसिक अशुद्धियों के प्रवाह को उत्पन्न कर मन को बेचैन कर देती है। और तीसरा विषय है जो मन को अशांत करता है, वह है अविद्याश्रव, यानी अज्ञानता के कारण उत्पन्न मानसिक विकार। यह पूरी तरह से भ्रामक होता है। अविद्या हमारे जीवन को समझने के नजरिए में एक छद्म आवरण रचती है और पूर्ण जीवन में दुखों को उत्पन्न कर मन को अशांत कर देती है। और वहीं पर विद्या है जीवन का यथार्थ दर्शन, जीवन को स्पष्ट रूप से जानना, और अविद्या है जीवन को भ्रामक विषयों के सहारे समझना। तथागत बुद्ध आत्मा, ईश्वर और लोकों पर विश्वास करना, इसे पूरी तरह से भ्रामक मानते हैं। ये विषय जीवन को सरल न अपितु जटिल बना देते हैं। और बुद्ध के अनुसार इन विषयों को स्वीकार करना ही स्वतः मन को अशांत कर देता है, बेचैन कर देता है। अब कैसे इसे समझते हैं।
बुद्ध के अनुसार प्रमाणिक सत्य वही है जो जब तक स्वतः का अनुभव ना हो। तो यहाँ पर ना तो किसी ने लोगों को देखा, ना यह जाना कि आत्मा मरने के बाद कहाँ जाती है, और इसकी ना कोई प्रमाणिकता, और ईश्वर के संदर्भ में केवल कल्पनाएँ कल्पनाएँ। ये केवल सुंदर कल्पनाएँ हैं। इन्हें स्वीकार करने मात्र से कोई मन शांत नहीं होता। अब इसे एक उदाहरण से समझते हैं। कोई व्यक्ति प्रतिदिन किसी पूजा स्थल में जाकर प्रार्थना करता है और रोज शाम को अत्याधिक शराब पीता है और वह ईश्वर से प्रार्थना करता है कि उसके शराब पीने की वजह से उसे किसी प्रकार का नुकसान न हो। वह रोज ईश्वर से प्रार्थना करता है कि उसे शराब के कारण मानसिक, शारीरिक, पारिवारिक व आर्थिक नुकसान न हो। तो क्या यह संभव है कि वह केवल ईश्वर से प्रार्थना करे और वह शराब के कारण उत्पन्न नुकसान से बच जाए? तो सीधा और स्पष्ट है। यदि बुद्ध के शब्दों में समझें तो कारणों को समाप्त करें, यानी शराब के नुकसान से बचना है तो सीधे शराब पीना बंद कर दें, आप नुकसान से बच जाएँगे। कई बार ईश्वर और उससे उत्पन्न कर्मकांड जीवन को सुलझाते नहीं, बल्कि उसे भटकाते हैं। अब जैसे माना जाता है कि ईश्वर दयालु है, कृपालु है, मेहरबानी करता है, तो क्या वास्तव में ऐसा होता है? यदि वास्तव में ऐसा होता तो कम से कम धार्मिक पूजा स्थलों में रहने वाले लोगों के जीवन में दुख नहीं होता। मगर वास्तविकता यह है कि वे भी दुख से पीड़ित हैं। तो कैसे स्वीकार करें कि ईश्वर दयालु है? यदि वह दयालु होता तो लोगों के जीवन से दुख को समाप्त कर चुका होता, मगर वास्तव में हमें ऐसा दिखाई नहीं देता। बुद्ध ने सत्य को नियमों और सिद्धांतों के सहारे समझाया है। उन्होंने प्रतीत समुत्पाद के नियम को ही परम सत्य बतलाया और अनित्यता, दुखता और अनात्मता के सिद्धांत के सहारे जीवन को सुलझाने का प्रयास किया। हमें यहाँ पर केवल नियमों का प्रभाव दिखाई देता है और केवल इसी के समक्ष प्रमाणों को जानकर जीवन को समझा जा सकता है।
आत्मा के अमर होने का चिंतन, मृत्यु के बाद का जीवन, उसे किसी लोगों में भोगने का चिंतन, स्वर्ग या जन्नत या हेवन से जुड़ने का भाव, ये सभी वे विषय हैं जिन्हें साबित करने के लिए हमारे पास कोई प्रमाण नहीं है। यह ठीक उस अंधों की कतार के समान है, जिसे ना पहले ने कुछ देखा, ना दूसरे ने कुछ देखा। बस केवल उनका कहना है या शब्द प्रमाण है। बस एक ने कहा, दूसरे ने माना। मरने के बाद आत्मा कहाँ जाती है और स्वर्ग या जन्नत या हेवन कहाँ है यह किसी ने नहीं देखा। इस प्रकार के विषय वर्तमान जीवन के महत्व को ही समाप्त कर देते हैं। व्यक्ति वर्तमान जीवन को छोड़ भविष्य के इस काल्पनिक जीवन के सहारे इसे परिभाषित करता है। तो इस प्रकार के इन विषयों से जुड़ाव भी मन को अशांत कर बेचैन कर देता है। कई बार इस जीवन के मूल प्रश्नों को ईश्वर के सहारे ढूंढा जाता है और तथागत बुद्ध इस प्रकार के प्रयासों को निरर्थक मानते हैं और इसे जहर लगे हुए तीर के घाव के सहारे समझाते हैं कि कोई व्यक्ति एक वन के मार्ग की तरफ़ जा रहा था, तभी जहर लगा तीर उसे आ लगा और वह घायल हो गया। उसी का मित्र उसके साथ था। अब उसे क्या करना चाहिए? क्या उसे यह जानने का प्रयास करना चाहिए कि तीर किसने चलाया, किस दिशा से चलाया, क्यों चलाया, इत्यादि? क्योंकि यदि वह इस प्रकार के प्रश्नों में उलझा तो उस तीर का जहर उस तीर लगे व्यक्ति के शरीर में फैल सकता है और उसकी मृत्यु भी हो सकती है। बल्कि उसके मित्र को तुरंत उस तीर को उसके शरीर से निकालना होगा, घाव को तुरंत साफ करना होगा ताकि जहर का असर कम हो सके। बहते हुए रक्त को रोकना होगा ताकि उसकी जान बच सके। इसी का अनुकरण करने के लिए बुद्ध भी कहते हैं, आत्मा, लोक और ईश्वर व्यर्थ के प्रश्न हैं। इन पर चिंतन से कोई लाभ नहीं होता, बल्कि चार आर्य सत्यों को समझें, इसे स्वीकारें, तभी आप आश्रवों से मुक्त हो सकते हैं और आपका मन शांत हो सकता है। अब इन आश्रवों से कैसे मुक्त हों? इन्हीं प्रयासों में तथागत बुद्ध किस प्रकार से सहायता करते हैं, इसी को आगे समझेंगे। धन्यवाद।